दोस्तों, आज की क्लास में हम बात करेंगे तर्क शक्ति पर, जिसमें आपके प्रश्न पेपर में इस प्रकार से प्रश्न पूछे जाते हैं और इन प्रश्नों में से जो सही उत्तर है उसे आपको टिक लगाना होता है। यदि आप इन प्रश्नों को बहुत सरल समझ रहे हैं तो कहीं ना कहीं भूल कर रहे हैं। इसमें बीच-बीच में ऐसे प्रश्न रहते हैं जो हमें लगता तो है कि इसका उत्तर ये होगा, कभी-कभी लगता है कि इसका उत्तर ये होगा, अर्थात कंफ्यूजन वाले रहते हैं। तो ऐसे कंफ्यूजन वाले प्रश्नों को आप किस प्रकार से हल कर सकते हैं, इस पर आज का हमारा क्लास केंद्रित है। तो आज की क्लास में हम बात करेंगे तर्क शक्ति के अंतर्गत aakriti purti, जो एक चैप्टर है, जो एक कैटेगरी है, इसके अंतर्गत चार प्रश्न पूछे जाते हैं और चार के चार को आपको सही तरीके से हल करना है। देखिए, चार प्रश्नों में से हो सकता है कि तीन प्रश्न बहुत सरल हो और एक प्रश्न कठिन हो। तो आप ये सोचते हैं कि हमने तीन प्रश्नों को तो बना लेंगे और एक प्रश्न यदि छूट जाता है तो क्या होगा। तो आपको बता दें, वही एक प्रश्न के लिए आपका कंपटीशन है। यदि आप उस प्रश्न को हल करने के से चूक गए, उस प्रश्न को हल नहीं कर पाए, तो आप पीछे रह जाएंगे, क्योंकि सरल प्रश्न तो सभी हल करते हैं, कठिन प्रश्न जो हल कर लेगा उसी की चयन होने की संभावना बहुत अधिक रहती है। तो आइए हम अपने ट्रिक पर आपके साथ बात करें। इसके पहले चलते हैं कि आप किस प्रकार से इन प्रश्नों को हल करते हैं, सबसे पहले जानते हैं। तो सबसे पहले देखिए आपको क्या करना है, प्रश्न में जो निर्देश दिए गए हैं उसको सही तरीके से पढ़ना है। बाईं ओर एक प्रश्न चित्र दिया गया है जिसका एक भाग लुप्त दर्शाया गया है। अब यहाँ पर देखिए लुप्त लिखा गया है, तो लुप्त का अर्थ क्या होता है आप समझिएगा। लुप्त का अर्थ होता है छिपा दिया गया है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, दाईं ओर दिए गए उत्तर चित्र एक, दो, तीन और चार पर गौर करें। यहाँ पर यह है दाईं ओर और यह है बाईं ओर। देखिए अग-, अगर मैं इस प्रकार से खड़ा होता हूँ तो ये मेरा दायां साइड है, ये मेरा बायां साइड है। लेकिन पुस्तक में हमेशा किस प्रकार से रहता है, आप इस प्रकार से खड़े हैं, आप इस प्रकार से बैठे हैं, आपका जो प्रश्न पेपर है आपके सामने रहता है। तो सामने स्थिति में जो आपका बायां है अर्थात लेफ्ट हैंड साइड है तो वही इसका बायां होता है। आपका दायां साइड ये है तो ये भी इसका दायां होता है। इसलिए बाएं और दाएं में कभी कंफ्यूज मत हो। बाएं और दाएं का जो पोजीशन है आपके इस पोजीशन पर रहता है। ये आपका बायां, ये आपका दायां, और ये इस साइड जो है बायां पक्ष कहलाता है, इस साइड जो है दायां पक्ष कहलाता है।
अब हम चलते हैं पहले प्रश्न की ओर। आप इस प्रश्न को देखिए, ये एक चित्र है जिसका एक टुकड़ा यहाँ से काट करके अलग कर दिया गया है और इसमें से जो सही उत्तर हैं आपको छांट करके बताना है और ओ एम आर सीट में लिखना है। यहाँ पर ओ एम आर सीट हम नहीं दे रहे हैं, जब आप परीक्षा दिलाएंगे तो आपको ओ एम आर सीट मिल जाएगा। आने वाले समय में हम ओ एम आर सीट से भी प्रैक्टिस कराएंगे। तो इसको देखिए और कमेंट कीजिए, जल्दी कमेंट करें। कुछ प्रश्नों का अभ्यास सबसे पहले आप स्वयं कीजिए, फिर मैं अपना ट्रिक बताऊंगा। उसके बाद देखते हैं इस प्रश्नों को हल कीजिए। चलिए इसका उत्तर सोचिए और बताइए तीसरा नंबर के प्रश्न को। यदि समय लग रहा है तो वीडियो को रोक लेना, उसके बाद कमेंट करना। अब आप और आगे बढ़ते हैं, इस प्रश्न का बताइए, इसको देखिए और बताइए, कमेंट कीजिए, जल्दी कमेंट करें। अब जो है आपने तीन प्रश्नों को हल किया और तीनों प्रश्नों को आपने किस प्रकार से हल किया इसको पहले आप सोचिएगा। अब हम अपना तरीका आपको बता रहे हैं। एक और बात दोस्तों, यदि आप हमारे Ujjwal Lakshya चैनल से पहले बार जुड़े हैं, पहले बार हमारे वीडियो को देख रहे हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिए, बेल आइकन को दबाएंगे तो जब हम अपने अगले क्लास की वीडियो डालेंगे तो आपके मोबाइल तक नोटिफिकेशन के माध्यम से पहुंचेगा। आइए देखते हैं, इस प्रकार के प्रश्नों को समझते हैं। इस प्रकार के प्रश्नों को हल करते समय कौन सी बेसिक चीज़ें आपको समझनी चाहिए। थोड़ा सा समय लगेगा आपके कॉन्सेप्ट को क्लियर करने के लिए। देखिए ये जो एक चित्र है, ठीक है, हालांकि इसका उत्तर आपने सही तरीके से बता दिए हैं, लेकिन यहाँ पे समझिए, इस प्रकार के जब aakriti purti वाले बात होता है तो चित्र को चार भागों में बांटा गया है, ठीक है। अब चार भागों में बांटा गया है तो इसमें भी एक पैटर्न है। देखिए ये है पहला, इसको बोलेंगे हम पहला, पहला टुकड़ा, इसको बोलेंगे हम दूसरा टुकड़ा। तो ये पहला है, ये दूसरा है, तो तीसरा कौन सा होगा? ये होगा? नहीं, तीसरा ये नहीं होगा, तीसरा है ये और चौथा है यह। पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा। बिल्कुल ध्यान से समझिएगा, ये जो हम बता रहे हैं बहुत बेसिक चीज़ बता रहे हैं आपको। पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। अब इसमें क्या होता है, आपने सबसे पहले फोकस किया कि ये जो है एक चित्र रूप में है, मैं इसको देख रहा हूं कि ये जो है दो चित्र रूप में है। अब दो कैसे हुआ देखिए, ये पहला और दूसरा, ये तीसरा और चौथा। इसमें पहला और दूसरा में जो है एक संबंध बना हुआ है। संबंध देखिए, ये जो आकृति है वो इस तरह क्या हुआ है, ऐसे था, वो इस प्रकार से ऐसे पलटा हुआ है। देखिए यहाँ पे जो था वो इस प्रकार से पलटा हुआ है, तो इसको भी इस प्रकार से पलटाना होगा। ठीक है, जो काम इसका इसके रूप में हुआ है वही काम इसका इसके साथ होगा। तो जब हम इसको पलटाए हैं तो ये भी पलटेगा। ठीक है, अब ये भी पलटेगा तो देख लीजिए ये इस प्रकार से बनेगा और यहाँ पे एक लाइन खींचाएगा। अब आप देख सकते हैं कि एक पहला, तीसरा और चौथा, ये तीन ऑप्शन जो है लगभग मैच हो रहा है। हड़बड़ी बिल्कुल मत करना। अब उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर तो लाइन है लेकिन यहाँ लाइन नहीं है, तो इस स्थान पर जो होगा तो यहाँ पर लाइन नहीं होगा। ठीक है, देखिए हम आपको एनिमेशन के माध्यम से नहीं बता रहे हैं, क्योंकि जब आप परीक्षा दिलाएंगे ना तो आपके पास पेन और पेपर ही रहेंगे, इसके अलावा कोई चीज़ें नहीं रहेगी। तो हम इसी आधार पे आपको समझा रहे हैं। तो ये जो है इस प्रकार से बनेगा और लाइन खिंचाएगा। अब आप देख सकते हैं और इसमें और इसमें दोनों एक जैसा दिख रहा है। अब यहाँ पर भी हड़बड़ी मत कीजिए, ये दोनों बाहर हो चुका है। अब इसको देखोगे तो इसका जो साइज है और इसके जो साइज है दोनों को ध्यान से देखोगे तो ये जो है इसके परफेक्ट में जा रहा है। तो आपको क्या करना है, ओ एम आर सीट में इस स्थान पर तीसरे नंबर पे आपको इस प्रकार से सर्कल करना है सही तरीके से। ठीक है, अब हम चलते हैं दूसरा प्रश्न की ओर। कमेंट कीजिए। अब आपका जो देखने का तरीका है वो बिल्कुल बदल रहा है। पहले आपने किसी और रूप में देखा था, अब आपका जो तरीका है बदल रहा है। इसको देखो, फिर इसको देखो, फिर इसको देखो, फिर यहाँ खुद ब खुद आप बना लोगे। अब देखो यहाँ एक वृत्त है, वृत्त को इस प्रकार से काटा गया है चार भागों में, तो ये चतुर्भुज है, वर्ग है, तो इसको भी इस प्रकार से काटा जाएगा। देख लीजिए ये है और ये है, लेकिन ये ये क्या हुआ है, ये तिरछा हुआ है, तो ये नहीं होगा। इसका सही उत्तर क्या होगा, एक होगा। ठीक है, अब तीसरा को देखिए और बताइए। चलिए बताइए आप लोग, चलिए सोचिए। बिल्कुल सही सही जा रहे हो आप लोग। हाँ, इसको देखो फिर इसको देखो, क्या हुआ है, जैसा यह है वैसा यह भी है, तो जैसा ये है वैसा यहाँ पर भी होगा, सिंपल सी बात है। तो देख लीजिए कौन सा है, ये है पहला, तो यहाँ पर इसका उत्तर क्या होगा, पहला होगा। ठीक है, कई बच्चे इसको भी उत्तर देने की कोशिश कर लेते हैं, लेकिन ये नहीं है। कौन सा आएगा, पहला, क्योंकि ये जैसा है वैसा यहाँ पर भी रहेगा। अब आप चौथा प्रश्न को देखिए, देखिए बहुत अच्छी चीज आपको मिलेगा। अब बताइए, कमेंट कीजिए। हाँ बिल्कुल सही, यहाँ पर त्रिभुज के अंदर एक छोटा सा वृत्त है काले रंग में, उसी प्रकार से यहाँ पर भी है, तो ये है, तो अगला कौन सा होगा बताइए? दूसरा स्थान, बिल्कुल सही। अब अगला देखते हैं। अब आ गया पांचवा प्रश्न, इसको देखिए और बताइए। थोड़ा सा कंफ्यूजन है लेकिन अब उस रूप में देखोगे ये क्या हुआ है, इस तरफ ये दो लाइन था खड़ी लाइन, तो खड़ी लाइन जो है क्या बन गया है, आड़ी लाइन। अब ये दो लाइन है तो त्रिभुज बनाया गया है, ये तीन लाइन है, तीन लाइन खड़ी है, क्या हो जाएगा, तीन लाइन आड़ी हो जाएगा इस प्रकार से। ये तीन लाइन है तो यहाँ पर चार भुजा वाली आकृति बनेगी, अर्थात चतुर्भुज बनेगी। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कौन सा है, ये चतुर्भुज है और तीन लाइन है, तो इसका सही उत्तर होगा। ठीक है, अब इसको देखिए छठवां प्रश्न को। अब इसको देखिए, इस सिर्फ इस टुकड़े को देखिए क्या हुआ है, जैसा ये टुकड़ा है वैसा ये भी है। ठीक है, तो जैसा ये भी है, ये हिस्सा है, तो वैसा यहाँ पर भी होगा। देख सकते हैं कौन सा है ये, देखिए तीसरा। ठीक है, तीसरा को टिक लगाएंगे। अब सातवां को बताइए, चलिए सातवां उस समय आपको कठिनाई लगा था जब हमने शुरू में पूछा, अब इसको बताइए फिर हम समझाएंगे। देखिए इसको बताइए। और बहुत बढ़िया, बहुत से बच्चों का कमेंट आया है। अब इसको समझते हैं, अभी भी बहुत सारे बच्चों को यहाँ पर कंफ्यूजन हो रहा है। हमने क्या कहा, इसको देखिए फिर इसको तुलना कीजिए। अब देखो यहाँ पे अगर हम पेन रखते हैं इस जगह पर, तो ये यहाँ पर क्या हुआ है, इस प्रकार से घूमा है, अर्थात 90 डिग्री घुमा हुआ है। ये इस प्रकार से खड़ी था, वो यहाँ पर आड़ी हो गया है। ठीक है, अर्थात 90 अंश घुमा है। एक बार और आपको यहाँ से दिखा सकता हूँ, ये जो आकृति थी यहाँ से ये इस प्रकार से ऐसे घुमा हुआ है। ठीक है, ऐसे घुमा हुआ है। तो यहाँ पर क्या हुआ है, तिरछा है, तो ये भी 90 अंश घूमेगा, ज़्यादा नहीं घुमाएंगे, 90 अंश घूमेगा तो ये इस प्रकार से तिरछा हो जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा, ये इस प्रकार से बन, इस प्रकार से बनेगा। देखिए ऐसे। अब इस प्रकार से बना हुआ कौन सा है बताइए। देखिए इस प्रकार से देख, देखते जाओ और बताओ। मैं घुमा रहा हूँ उंगली को, बार बार करके देखेंगे। देखिए अगर नहीं बनता है परीक्षा में तो इस प्रकार से इमेजिन करते रहिए, बिल्कुल मिलेगा। अब आप देख सकते हैं कि हमने जो ड्राइंग बनाया, ठीक है, वो कहाँ पर है, यहाँ पर है। ये तो पूरा आड़ी है, ये अधूरा है, ये भी नहीं होगा। कभी-कभी कंफ्यूजन यहाँ पे रहा होगा इसमें, लेकिन ये नहीं होगा, यह होगा, क्योंकि इसको जब हम 90 डिग्री घुमाएंगे, 90 अंश घुमाएंगे, तो यह आकृति प्राप्त होगा। तो इस प्रकार से सातवां का जो है तीसरा सही उत्तर है। अब हम चलते हैं आठवां प्रश्न की ओर। 20 प्रश्न हल करेंगे, ठीक है। 20 प्रश्न तक इसको देखिए, आपका प्रैक्टिस बहुत अच्छा हो जाएगा। अब इसको देखिए और बताइए। चलिए, कुछ आकृति जो आपको मिलेंगे aakriti purti में, वो आपको सीधे एक नज़र में समझ में आता है, उन्हीं में से एक है। आप देख रहे हैं ये किस प्रकार से बनेगा। यहाँ पे एक लाइन होगा, ये खड़ी बनेगा। इसको आप बना भी सकते हैं और अभी हमने जो तरीका बताया उस अनुसार से तुलना भी कर सकते हैं। तो आप देखिए, ये लाइन खींचा हुआ इसमें भी है, इसमें भी है, इसमें भी है, इसमें नहीं है, तो ये आउट हो गया, ठीक है। और इसमें क्रॉस है तो ये भी आउट हो गए हैं। अब आपके पास सोचने के लिए ये वाला बचा हुआ है और ये वाला बचा हुआ है। देखिए अब कौन सा होगा, बिल्कुल सही। जब इसको हम पलटेंगे, यहाँ पे था, इसको हम पलटते हैं तो ये आकृति कहाँ बन जाएगा, इस स्थान पर। आप देख सकते हैं ये। तो इस प्रकार से आठवां का जो है तीसरा सही उत्तर है। हम आगे बढ़ते हैं, आप लोग कमेंट करते रहें। अब है aakriti purti के अंतर्गत ही नौवां प्रश्न, इसको देखिए और बताइए। बिल्कुल लाइव क्लास है हमारा, जब भी देखोगे आपको हमेशा नया लगेगा, ठीक है। जो भी बच्चे हमारे साथ जुड़े हुए हैं, एक बार ये समझ नहीं आता तो इसको बार बार देखें, प्रैक्टिस करें, ये आपके लिए बहुत हेल्पफुल है। चलिए बताइए, इसे और इसे ध्यान से देखिए, आपको उत्तर मिलेगा। इसे और इसे ध्यान से देखिए, आपको उत्तर जरूर मिलेगा। सोचिए। अब देखिए, ये एक खड़ी लाइन है, दो आड़ी लाइन है, तो उसके बाद इधर देखोगे तो तीन खड़ी लाइन है, दो आड़ी लाइन है, अर्थात ये एक जो खड़ी था वो आड़ी हो गया, ठीक है, और दो की संख्या में हुआ, जो दो आड़ी था वो खड़ी हो गया, एक संख्या इसमें भी बढ़ा है। तो यहाँ पर भी देखिए जो दो खड़ी है वो क्या हो जाएगा, यहाँ पर आड़ी हो जाएगा। कितने बार, तीन बार। और यहाँ पर जो तीन आड़ी है वो क्या हो जाएगा, चार खड़ी हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं चार खड़ी कौन सा है, देखिए ये चार है और ये तीन है। तो आपके पास ये जो ऑप्शन है सही रूप में दिखाई दे रहा है, ये इसका सही उत्तर हुआ। अब दसवां प्रश्न को हल करते हैं।
देखिए, सोचिए, ठीक है, बहुत सरल है ये तो। ये एक वृत्त है जो यहाँ पर एक लाइन खींचा गया है और दो वृत्त बनाया छोटा छोटा। ये सफ़ेद था तो यहाँ पर काला किया गया है। अब उसी प्रकार यहाँ पे एक त्रिभुज है तो स्वाभाविक सी बात है यहाँ पर भी इस प्रकार से बनेगा और यहाँ पर दो त्रिभुज बनेगा, लेकिन दोनों जो है क्या रहेगा, सफ़ेद रहेगा। तो आप देख सकते हैं ये इसका सही उत्तर है। ठीक है, इसको मैं मिटा देता हूँ, आपको समझाने के लिए यहाँ पे बनाया था। ठीक है, हाँ, अब आगे बढ़ते हैं।